इतना बड़ा कद है, चाहे वो किसी भी लिहाज से हो, तो जाहिर सी बात है वो अपने बेटे को जरूर आगे, सिंधिया के बेटे की, तो अगर उनके मन मुताबिक कोई सीटें आती है, भारतीय जनता पार्टी के हाथ कुछ ऐसी सीटें लगती हैं जहां पर कहीं ना कहीं उन, उनका प्रभाव हो ज्योतिरादित्य सिंधिया का, तो फिर वहां से उनके परिवार के लोगों को जरूर आने वाले समय में मौका।
नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9NEWS. Jammu Kashmir और हरियाणा में विधानसभा चुनाव संपन्न हो चुका है। अब देश भर में उपचुनावों को लेकर राजनीतिक पार्टियां तैयारियों में जुट चुकी हैं। उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, राजस्थान, तमाम राज्यों में उपचुनाव होने वाले हैं और इस कड़ी में देखा जाए तो मध्य प्रदेश में भी उपचुनाव होने हैं। मध्य प्रदेश की दो विधानसभा सीटें हैं जिन पर उपचुनाव होने हैं। एक है विजयपुर विधानसभा सीट और दूसरी है बुधनी विधानसभा सीट। विजयपुर विधानसभा सीट पर तो प्रत्याशी भारतीय जनता पार्टी से तय है, रामनिवास रावत यहां से चुनावी मैदान में उतर सकते हैं। लेकिन बुधनी विधानसभा सीट एक ऐसी विधानसभा सीट है जिस पर सबकी नजरें बनी हुई हैं, क्योंकि बुधनी विधानसभा सीट से शिवराज सिंह चौहान ने कई बार चुनाव जीतकर मुख्यमंत्री कुर्सी पर बैठने का हक जताया है। मध्य प्रदेश में कई बार विधानसभा का चुनाव शिवराज सिंह चौहान ने अपनी बुधनी विधानसभा सीट से ही जीता है। इसी आधार पर देखा जाए तो शिवराज सिंह चौहान 2023 के विधानसभा चुनाव में भी बुधनी से ही चुनाव लड़ते हुए नजर आए थे और शिवराज सिंह चौहान ने बुधनी से चुनाव जीतने के बाद मुख्यमंत्री पद को लेकर बड़ी जद्दोजहद की। भारतीय जनता पार्टी शिवराज सिंह चौहान को मुख्यमंत्री बनाना नहीं चाहती थी और शिवराज सिंह चौहान मुख्यमंत्री की कुर्सी नहीं छोड़ना चाहते थे। बड़ा घमासान हुआ, मोहन सिंह यादव यहां पर मुख्यमंत्री की कुर्सी पर काबिज हो जाते हैं। शिवराज सिंह चौहान को बड़ा पद भारतीय जनता पार्टी के तहत मिल जाता है। विदिशा से लोकसभा का चुनाव लड़ते हैं, सांसद बनते हैं, कृषि मंत्री तक बन जाते हैं, केंद्रीय मंत्री बन जाते हैं। तो शिवराज सिंह चौहान के बाद अब बुधनी विधानसभा सीट पर उपचुनाव होना है और इन उपचुनावों में जिन चेहरों की चर्चाएं हो रही हैं, एक चेहरा है विदिशा से पूर्व सांसद का, यहाँ पर Ramakant Bhargava का। दूसरा नाम यहाँ पर आता है कार्तिकेय चौहान का। कार्तिकेय चौहान शिवराज सिंह चौहान के बेटे हैं, युवा चेहरे हैं और ये चर्चाएं तेज हैं कि कार्तिकेय चौहान राजनीति में सक्रिय नजर आ रहे हैं। विधानसभा चुनाव से लेकर लोकसभा चुनाव तक अपने पिता को जिताने के लिए कार्तिकेय चौहान ने बहुत मेहनत की है, प्रचार प्रसार करते हुए नजर आए थे। कुछ दिनों पहले कार्तिकेय चौहान का एक बड़ा बयान भी वायरल हुआ था जिसमें वो ये दावा कर रहे थे कि हमारी पार्टी कुछ नहीं करती है तो मैं पार्टी के खिलाफ भी जाने के लिए तैयार हूं। इन्हीं बयानों के आधार पर कार्तिकेय चौहान का नाम तो सुर्खियों में है, लेकिन केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया के बेटे महाआर्यमन सिंधिया का नाम गायब नजर आता है। कार्तिकेय चौहान का नाम खूब सुर्खियों में है, लेकिन ज्योतिरादित्य सिंधिया को भारतीय जनता पार्टी लगातार दरकिनार करती हुई नजर आ रही है। मुख्यमंत्री कुर्सी पर ना बिठाना, उप मुख्यमंत्री कुर्सी पर ना बिठाना, इसके बाद हाल ही में केंद्रीय मंत्री बनना, क्योंकि चुनाव लड़ते हुए नजर आए थे लोकसभा का, उसके बावजूद ज्योतिरादित्य सिंधिया खामोश हैं। लेकिन बड़ी मांग है कि कार्तिकेय चौहान चुनाव लड़ेंगे तो विजयपुर से महारमन सिंधिया को चुनाव लड़ा देना चाहिए। लेकिन भारतीय जनता पार्टी की रणनीति क्या होगी, इससे जुड़े हुए तमाम सवाल यहाँ पर बनते हैं। मेरे साथ मेरे सहयोगी सिराज मौजूद हैं। सिराज, मध्य प्रदेश के उपचुनावों को लेकर आपको क्या लगता है? बुधनी विधानसभा सीट ये एक ऐसा गढ़ कही जाती है जो अल्पसंख्यकों के रूप में आती है।
जी।
किरार समुदाय की बात करें, ओबीसी कैटेगरी से आते हैं, शिवराज सिंह चौहान खुद ओबीसी कैटेगरी से हैं और भारतीय जनता पार्टी के तहत उनके बेटे का नाम चर्चाओं में है। क्या ये परिवारवाद नजर नहीं आता है?
जी देखिए, परिवारवाद का मुद्दा अभी के भारत की राजनीति के लिहाज से मुझे नहीं लगता कोई बड़ा मुद्दा है, क्योंकि देखिए आप भारतीय जनता पार्टी हो, कांग्रेस पार्टी हो, कोई भी पार्टी हो, उसमें कहीं ना कहीं परिवार के लोग ज़रूर जुड़ते हुए नजर आते हैं। और जाहिर सी बात है कि अगर शिवराज सिंह चौहान का इतना बड़ा कद है, चाहे वो किसी भी लिहाज से हो, तो जाहिर सी बात है वो अपने बेटे को ज़रूर आगे करना चाहेंगे। चाहे वो आप देखिए कि बॉलीवुड से लेकर के क्रिकेट जगत तक या तमाम क्षेत्रों में अगर कोई भी लोग जो है आगे होते हैं, तो जाहिर सी बात है वो अपने कह सकते हैं कि जो उनके लोग हैं वो अपने करीबी लोगों को आगे ज़रूर करते हैं। तो इसमें परिवारवाद वाला जो मुद्दा लगातार भारतीय जनता पार्टी कांग्रेस पर लगाती है, वो मुझे लगता है पूरी तरीके से खारिज हो जाता है। अब रही बात उपचुनाव की, तो देखिए जिस तरीके से बुधनी विधानसभा जो सीट है वहां पर लगातार जिस तरीके से जद्दोजहद देखी जा रही है, मुझे लगता है कि वो गढ़ जो है वो शिवराज सिंह चौहान का है। उसमें आ, मुझे लगता है कि कोई ऐसा फैक्टर ही नहीं है कि कौन सी वोट ज़्यादा है, दलित वोट बैंक है या मुस्लिम वोट बैंक है या फिर ओबीसी वोट बैंक है, क्योंकि देखिए वहां से शिवराज सिंह चौहान कई बार जो है कहीं ना कहीं विधायक रह चुके हैं, तो जाहिर सी बात है उनका प्रभाव है और एक तरफा तरीके से वो जीतते हुए नजर आते हैं उस सीट से। तो अगर कार्तिकेय चौहान लंबे समय से अपने पिता के साथ जो है चुनाव प्रचार में नजर आए, लगातार वो सक्रिय भूमिका निभाते हैं और इसी लिहाज से देखिए तो मुझे लगता है कि शिवराज सिंह चौहान अपने बेटे को, कार्तिकेय चौहान को टिकट दिलाना चाहते हैं ताकि उनका जो राजनीतिक भविष्य है उसकी शुरुआत हो सके, उसमें और दमखम नजर आए। और शिवराज सिंह चौहान जिस तरीके से, जिस लिहाज से उनका कद है, वो मध्य प्रदेश में आ, कह सकते हैं कि अपने दम पर आ, जो है भारतीय जनता पार्टी को जीत दिलाते हुए नजर आए थे। और शिवराज सिंह चौहान एक बड़ा नाम है भारतीय जनता पार्टी में। मुझे नहीं लगता कि उनकी बातों को भारतीय जनता पार्टी नकारती हुई नजर आएगी, क्योंकि देखिए भारतीय जनता पार्टी को खुद चाहिए कि एक जो चुनाव जीतने वाला कैंडिडेट हो, जो जिताने वाला कैंडिडेट हो, वही हो। और कार्तिकेय चौहान का नाम शिवराज सिंह चौहान के साथ जुड़ता है और जाहिर सी बात है कार्तिकेय चौहान उनके बेटे हैं, चुनाव प्रचार में जो है कई बार साथ नजर आ चुके हैं। और अगर वो कह सकते हैं कि वहां से चुनावी रण, रण में उतरते हैं तो शिवराज सिंह चौहान खुद जो है उनके लिए तमाम तरह की कोशिशें तमाम। जी
देखिए, मैं यहाँ पर ये सवाल लेना चाहूंगी कि कार्तिकेय चौहान राजनीति में सक्रिय नजर आते हैं, शिवराज सिंह चौहान के बेटे हैं, तो ज्योतिरादित्य सिंधिया और उनके बेटे महाआर्यमन सिंधिया ने भी चुनाव प्रचार में खूब मेहनत की, यहाँ पर प्रचार प्रसार करते हुए नजर आए। तो आखिरकार ज्योतिरादित्य सिंधिया के बेटे को दरकिनार क्यों किया जा रहा है?
जी देखिए, समय की बात है और समय अ, अ, देखा जाए तो सीट के लिहाज से अगर देखा जाए तो अभी बुधनी सीट पर जो है कहीं ना कहीं उपचुनाव है और वो ऐसा है कि वहां से अगर ज्योतिरादित्य सिंधिया को आ, उनके बेटे को अगर चुनावी रण में उतारा जाए तो वो उतना प्रभावी ढंग से चुनाव नहीं जीत सकते जितना वहां पे प्रभाव शिवराज सिंह चौहान का है। और यही वो बड़ी वजह है कि शिवराज सिंह चौहान के बेटे कार्तिकेय चौहान को ज्यादा महत्व दिया जा रहा है, क्योंकि देखा जाए तो कहीं ना कहीं उस पूरे के पूरे गढ़ में, उस आसपास के इलाके में, बल्कि उस आ, आ, कह सकते हैं बुधनी के आसपास की जितनी सीटें हैं वहां पर शिवराज सिंह चौहान का प्रभाव माना जाता है। तो मुझे लगता है शिवराज सिंह चौहान एक बड़े नेता है और वहां पर ज्यादा प्रभावी ढंग से जो है कहीं ना कहीं चुनाव जीतने में कामयाबी हासिल कर सकते हैं। इसी लिहाज से उनके बेटे पर तवज्जो दी जा रही है। और रही बात तो ज्योतिरादित्य सिंधिया के बेटे की, तो अगर उनके मन मुताबिक कोई सीटें आती है, भारतीय जनता पार्टी के हाथ कुछ ऐसी सीटें लगती हैं जहां पर कहीं ना कहीं उनका प्रभाव हो ज्योतिरादित्य सिंधिया का, तो फिर वहां से उनके परिवार के लोगों को जरूर आने वाले समय में मौका दिया जा सकता है।
देखिए, अगर हम बात करें ज्योतिरादित्य सिंधिया की तो लोकसभा चुनाव के तर्ज पर भी ज्योतिरादित्य सिंधिया को ग्वालियर से चुनाव लड़ने के लिए भारतीय जनता पार्टी टिकट देती हुई नजर नहीं आई थी, बल्कि ये कहा जा रहा था कि सिंधिया का गढ़ है, वहां से चुनाव लड़ना चाहिए, लेकिन गुना से टिकट भारतीय जनता पार्टी देती है। उस गुना से जहां पर खुद ज्योतिरादित्य सिंधिया कांग्रेस पार्टी के तहत रहते हुए हार का सामना करते हुए नजर आए थे, लेकिन भारतीय जनता पार्टी में आने के बाद गुना से लोकसभा का चुनाव भी जीत जाते हैं। इस लिहाज से देखा जाए तो शिवराज सिंह चौहान का कद ज्योतिरादित्य सिंधिया से ज्यादा बड़ा नजर आता है और यही वजह है कि लगातार ज्योतिरादित्य सिंधिया से पहले शिवराज सिंह चौहान का नाम है। आज भी मध्य प्रदेश की जनता शिवराज सिंह चौहान को भावी मुख्यमंत्री के रूप में देखना पसंद करती है। शिवराज सिंह चौहान जो अपनी लाडली बहना योजना चलाते हैं, वो भी मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी के लिए एक ऐसी कारगर योजना है जिसके बलबूते पर चुनाव लगातार वो जीतते हुए नजर आते हैं। एक आखिरी सवाल लेना चाहूंगी सिराज, क्या लगता है कि वो कार्तिकेय चौहान जो विधानसभा चुनाव में 2023 के विधानसभा चुनाव में एक बयान दे रहे थे कि मैं बुधनी की जनता से ये विश्वास दिलाना चाहता हूं, बुधनी की जनता को ये विश्वास दिलाता हूं कि ये पिता की सीट है और जो कामों को लेकर दावा वादा किया गया है वो पूरा करना हमारी जिम्मेदारी है। अगर पार्टी पूरा नहीं करती है तो पार्टी के खिलाफ भी जाने के लिए तैयार हूं। तो ऐसे में अगर शिवराज सिंह चौहान के बेटे का नाम सुर्खियों में है, अगर भारतीय जनता पार्टी मोहर नहीं लगाती है तो क्या शिवराज सिंह चौहान या उनके बेटे कोई बागी कदम उठाने के लिए मजबूर हो सकते हैं?
जी देखिए, मुझे नहीं लगता शिवराज सिंह चौहान का कोई भी कोई भी उनकी बात जो है इस वक्त भारतीय जनता पार्टी में टालता हुआ नजर आएगा। जब बात होती है सीट की तो देखिए मैंने पहले ही कहा कि भारतीय जनता पार्टी को एक, एक, एक ऐसा उम्मीदवार चाहिए जो वहां पर उन्हें वो सीट जिताकर सौंप दे। तो वहीं कार्तिकेय चौहान इस पूरे सीट के लिए कह सकते हैं महत्वपूर्ण माने जा रहे हैं, उनका प्रभाव है। लेकिन जिस तरीके से आपने कहा कि अगर उनको टिकट नहीं मिलता तो क्या वो बगावती तेवर अपना सकते हैं, मुझे लगता है देखिए शिवराज सिंह चौहान एक बड़े नेता हैं और जब मुख्यमंत्री नहीं बन पाए थे, जब मुख्यमंत्री नहीं बन पाए थे उस वक्त भी लगातार उनकी बगावत की खबरें चल रही थी, लेकिन किसी भी तरीके से उन्हें भारतीय जनता पार्टी ने उन्हें मनाने में कामयाब रही और अभी वो केंद्रीय मंत्री हैं। तो उनके बेटे को अगर टिकट नहीं मिलता है तो जाहिर सी बात है वो निर्दलीय चुनाव लड़ने की संभावना है, क्योंकि देखिए राजनीति में संभावनाएं हमेशा बरकरार रहती हैं। लेकिन मुझे नहीं लगता शिवराज सिंह चौहान इतना बड़ा आ, कोई कदम उठाएंगे और भारतीय जनता पार्टी भी उनकी बातों को टालती हुई नजर आएगी, क्योंकि देखा जाए तो कार्तिकेय चौहान जिस तरीके से वो बयान उन्होंने दिया था उसके बाद से ही लगातार कयास लगाए जाने लगे थे कि आने वाले समय में अब शिवराज सिंह चौहान का जो साम्राज्य है, जो उनका जनाधार है, उसका फायदा पूरी तरीके से आ, कह सकते हैं कार्तिकेय चौहान उठाना चाहेंगे। और देखिए अभी वो मौका आ भी चुका है, तो देखना होगा आने वाले समय में क्या कुछ होता हुआ नजर आएगा।
देखिए बिल्कुल, अगर हम बात करें कि भारतीय जनता पार्टी के तहत दो नामों की चर्चा है, लेकिन कार्तिकेय चौहान का नाम मध्य प्रदेश में ज्यादा गूंजता हुआ नजर आ रहा है। तो वहीं कांग्रेस पार्टी के तहत देखा जाए तो प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी सक्रिय नजर आते हैं, बुधनी में प्रचार प्रसार भी करते हैं, जनता को संबोधित भी करते हैं। इस लिहाज से देखा जा रहा है कि कांग्रेस पार्टी के तहत जीतू पटवारी हो सकते हैं कि वो बुधनी से उपचुनाव लड़ते हुए नजर आए, क्योंकि इससे पहले चुनावों में जीतू पटवारी को हार का सामना करना पड़ा था। उसके बावजूद भी कांग्रेस पार्टी ने उन्हें प्रदेश अध्यक्ष मध्य प्रदेश का बनाया। अब देखना होगा कि मुकाबला जीतू पटवारी का क्या कार्तिकेय चौहान से होता है और क्या कार्तिकेय चौहान को टिकट मिलती है तो क्या ज्योतिरादित्य सिंधिया इस पूरे मामले पर खामोश नजर आते हैं या उनकी कोई प्रतिक्रिया सामने आती है। इस पूरे मुद्दे को लेकर आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। देखते रहें SPN9news। धन्यवाद।